हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का adda247 के प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है रुद्र गौतम और आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कि haryana civil services का फॉर्म ऑनलाइन हो चुका है। वैसे तो आयोग ने बोला था कि एक तारीख में ही दिन में 12 बजे ये फॉर्म जो लिंक है वो एक्टिवेट हो जाएगा, लेकिन एक तारीख की रात के लगभग साढ़े ग्यारह बजे लिंक एक्टिवेट हो गया था। और यहां पर मैं आपको एक पूरा डिटेल कि भाई कैसे फॉर्म भरेंगे, कौन सी वेबसाइट से फॉर्म भरेंगे और पोस्ट प्रेफरेंस के बारे में भी बात करेंगे कि पोस्ट प्रेफरेंस, क्योंकि देखिए जब भी कभी आप haryana civil services का एग्जाम के फॉर्म को फिल करें, एक बात जरूर याद रखना कि आपकी जो पोस्ट आई है टोटल 11 अलग-अलग पोस्ट पर आपका एग्जाम जो है फॉर्म फिल होना है। तो यहां पर आप किस ऑर्डर में पोस्ट को रखेंगे वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मान लीजिए आप एक बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं और आपका बहुत अच्छा रैंक आया, लेकिन यदि आपने पोस्ट प्रेफरेंस को प्रॉपर फोकस नहीं किया तो उस केस में क्या हो जाएगा, आपको लोअर रैंक की जो पोस्ट है वो मिल जाएगी। तो आपका जो सपना था वो नहीं हो पाएगा, शायद आपको उस पोस्ट के बारे में नहीं पता है। तो हमेशा ये बात याद रखना कि post preference is very important. और स्टेप बाय स्टेप हम लोग एक एक बात करते हैं। लिंक एक्टिवेट हो चुका है, दो चार बातें मैं यहां पर और ऐड कर देता हूं, दो चार बातें मैं आपके लिए और भी ऐड कर देता हूं, बड़े ध्यान से सुनिएगा। ये जो लिंक एक्टिवेटेड हुआ है ये फर्स्ट, फर्स्ट ऑफ दिसंबर को हो चुका है और हुआ कब है, रात में ग्यारह बज के तीस मिनट पर। अच्छा, आप इस ग्यारह रात में पीएम, अच्छा आप ना कोई भी प्रश्न है ना रिगार्डिंग फॉर्म, मतलब आपके फॉर्म फिलिंग में कोई दिक्कत आ रही है, फॉर्म फिलिंग में यदि आपकी कोई भी दिक्कत आ रही है, आपके लिए सीधा मैं बता दूं आपको कि ये, ये जो टेलीग्राम आईडी है रुद्रा सर adda247, ये टेलीग्राम आईडी पर जुड़ जाना आप और आप अपने प्रश्नों को पूछ लेना, तो मैं आपको इस टेलीग्राम आईडी पर ही बता दूंगा या फिर आप मुझसे व्यक्तिगत रूप से कनेक्ट भी हो सकते हैं। ऐसा मैंने क्यों बोला कि रात में क्या हुआ, जब एक कैंडिडेट है उसने फॉर्म को फिल किया और लगभग ढाई बजे रात में कैंडिडेट वो फॉर्म फिल कर रहा था, तो ऐसा बताया जा रहा है कि जो 2017, दो, जो 2017 में टेंथ जिनकी हो गई है तो उसका ईयर ही नहीं दिखा रहे हैं। तो अभी फॉर्म में क्या होता है, ध्यान से सुनना, एक बात बड़े ध्यान से सुनना, जब ऑनलाइन कोई फॉर्म आता है ना तो उसमें ऑनलाइन फॉर्म को जब दिया जाता है आयोग के द्वारा तो उसमें कुछ त्रुटियां भी होती है।
और फिर क्या होता है, जब आप आयोग को मेल इत्यादि लिखते हैं तो उन त्रुटियों पर आयोग काम करता है और उस फॉर्म को अपडेट करता है। तो कई बार ऐसी विसंगतियां फॉर्म में भी आती हैं और इसीलिए ध्यान से सुनना, हमेशा शुरुआत में फॉर्म में कुछ विसंगतियां आती हैं, उसको आयोग सुधार देता है। तो मैं इसीलिए बोलता हूं कि भाई फर्स्ट दिसंबर को फॉर्म ऑनलाइन हुआ, कब तक चलेगा ऑनलाइन? तो ये चलेगा लगभग, इस वीडियो को शेयर भी कर देना यार, बहुत काम का वीडियो होगा आपके लिए, बहुत काम का वीडियो होगा और आप जब भी कभी कोई दिक्कत आए आप यहां पर मुझे बता देंगे। तो फर्स्ट दिसंबर से लेकर के और 21 दिसंबर तक ये फॉर्म ऑनलाइन रहेगा। और मैं आपको एक बात बता दूं कि आपको फॉर्म कब फिल करना है, मतलब आप कम से कम ना 5 दिसंबर से लेकर के और 15 दिसंबर के बीच में फॉर्म को फिल कर लेना, क्योंकि बाद में वेबसाइट स्लो हो जाती है। आयोग ने एक बात और स्ट्रिक्टली क्लियर की है कि वो एग्जाम की जो ये फॉर्म फिलिंग की जो डेट है उसको आगे नहीं बढ़ाएंगे, फॉर्म फिलिंग डेट को आगे नहीं बढ़ाएंगे। अभी मैं आपको लिखित में दिखा दूंगा। तो इसीलिए उन्होंने बोला है कि भैया टाइम से फॉर्म फिल कर लेना। टाइम से फॉर्म फिल करने का मतलब ये होता है कि भाई जो भी विसंगतियां हैं, अभी वेबसाइट पे कुछ विसंगतियां हो सकती हैं, उनको सुधारना होगा। तो इसलिए एक तारीख से पांच तारीख तक जो भी त्रुटियां हैं वो आयोग सुधारता भी है। और उसके बाद में पांच दिसंबर से पंद्रह दिसंबर के बीच में, जल्दी मत करिए, आराम से रिलैक्स, कोई जल्दी नहीं है। पांच दिसंबर से पंद्रह दिसंबर के बीच में आप फॉर्म फिल कर लेना। और यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है post preference, post preference, post preference जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो वो मैं अभी आपको, अभी आपको बता देता हूं पोस्ट प्रेफरेंस क्या होगी। तो यहां तक सारी बातें क्लियर हैं। अब हम लोग आगे चलते हैं कि फॉर्म एक हजार का है और यदि आप 18 से 27, 18 से 42 साल की आयु वर्ग में है, है ना, क्या बोल रहा है फॉर्म में, क्या बोला, 18 से 42 आयु वर्ग में है आप, और यदि आप एक ग्रेजुएट है, है ना, ग्रेजुएट, ग्रेजुएशन कब तक कंप्लीट हो जानी चाहिए आपकी, जो लास्ट डेट ऑफ फॉर्म है 21 दिसंबर 2023 तक आप ग्रेजुएट हो चुके होने चाहिए। और 1 दिसंबर, सॉरी एक बार फिर रिपीट कर दूं, 1 जनवरी 2023 इस आधार पे आपकी 18 आयु हो गई है या 42 आयु हो गई है, तो ये अनरिजर्व्ड के लिए फिर S C S T OBC जो फायदा मिलता है प्लस कर लेंगे आप, है ना। समझ में आई बात? Please tell photo and sign का साइज क्या हो रहेगा, क्या कंडीशन है जी। बिल्कुल संजीव कुमार जी, अभी आपकी बात पर आ रहा हूं। संजीव बोल रहे हैं कि फोटो का साइज साइन क्या रहेगा। तो देखो फोटो का साइज और साइन की आप चिंता मत कीजिए, आप साइबर कैफे वाले के पास जाइए, वो अपने आप आपके साइज को उस आधार पे कर देगा। लेकिन मैं अभी वेबसाइट पर भी दिखाने वाला हूं।
सर कैटेगरी में डी ई एस एम में चिल्ड्रन के लिए ऑप्शन आती है पर नहीं समझे भाई। आ, और क्या है सर, मैंने टेंथ क्लास 2018 में की थी, ऑप्शन में 2018 से नहीं दे रखा। हाँ ये एक दिक्कत आ रही है। देखो देखो अमरजीत ने एक बहुत अच्छी बात बोली है। देखिए मैंने अमरजीत का जो स्टेटमेंट है वो अब देखा है, अमरजीत भाई का स्टेटमेंट मैंने अभी देखा है और इस प्रॉब्लम को मैंने पहले ही बता दिया, क्योंकि मेरे को एक बच्चे का कॉल रात में ही आ गया कि सर ना विसंगतियां हैं थोड़ी सी, मतलब हमको वैसे तो, वैसे तो देखो 18 साल की बात कर रहा है, यदि आप मान लीजिए 19 साल में ग्रेजुएट हो जाते हैं तो ऑब्वियसली आपका जो टेंथ वगैरह है वो अर्ली, तो वो 2018 को नहीं मान रहा है, वो 2017 को मान रहा है या और उससे पीछे को मान रहा है। डोंट वरी, इसके लिए आप आयोग में मेल भी कर सकते हैं, आप अपनी आवाज भी उठा सकते हैं, उससे काम हो जाएगा। ग्रेजुएशन बेस पर, हाँ ग्रेजुएशन बेस पर ही ये फॉर्म भरा जाएगा और, और आपका जो आयु वर्ग है 21 दिसंबर तक आपका क्या है ग्रेजुएशन हो जाना चाहिए। 2023, 2023 तक, इस 21 दिसंबर तक आपका जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाना चाहिए, ये वो डेट है। यहां तक सारी बात क्लियर। चलो अब मैं सीधा ले जाता हूं कि फॉर्म फिल क्या करेंगे। आप एक बार ध्यान से पढ़ लीजिए यार, वेबसाइट कौन सी है, registration R E G N dot H P S C dot G O V dot in पर। आर मतलब रजिस्ट्रेशन है, इसका मतलब ये वो वेबसाइट है। आप सिंपली आप गूगल पे ऐसे भी सर्च करोगे ना H P S C H C S 2023-24 apply online, तो थोड़ा सा नीचे जाकर आपको ये गूगल पे मिल जाएगा, ठीक है। ये वेबसाइट है। अब देखिए इस पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहां पर पूरी गाइडलाइंस दी गई हैं, कंप्लीट गाइडलाइंस दी गई। तो यहां पर क्या है कि प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन होगा आपका, बेसिक इंफॉर्मेशन, आपका मोबाइल नंबर, आपका मेल आईडी वगैरह, उससे ओटीपी आएगा ईमेल और मोबाइल पर, है ना। इंफॉर्मेशन इसमें नेम, डेट ऑफ बर्थ, ये सब एडिटेबल नहीं है। तो जब पहली बार रजिस्ट्रेशन करें तो बड़े सावधानी पूर्वक करेंगे आप लोग। यस, पहली बार रजिस्ट्रेशन बड़े सावधानी पूर्वक करेंगे। हाँ, ये देख लीजिए जो मैं बोल रहा हूं। <coughs> हर बार क्या होता है ना कि जब लास्ट डेट आती है 20, 19, 20, 21, तो जो वेबसाइट है वो बहुत ज्यादा बिजी हो जाती है। तो जब वेबसाइट बिजी हो जाती है तो आप लोगों के लिए क्या होता है, आप फिर रिक्वेस्ट करते हैं सर बिजी हो गई थी वेबसाइट इसलिए जो है ना डेट बढ़ा दी जाए। But candidate are advise to apply well in the time within without waiting for closing date.
क्लोजिंग डेट का इंतजार किए बिना आप लोग जो है फॉर्म को फिल कर देना। इसीलिए मैंने बोला कि भाई भले ही 1 दिसंबर से 21 दिसंबर का समय है, आप लोग 5 से 15 दिसंबर के बीच में फॉर्म जरूर फिल कर देना। उन सभी एस्पिरेंट्स को भी बता देना जो डिले करते हैं, क्योंकि लास्ट में जो चेतता है उसके साथ जो है बड़ी दिक्कत हो जाती है। तो चलिए, तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की बात कही गई है। सबसे पहला स्टेप रजिस्ट्रेशन ही है। आप में से एक एस्पिरेंट पूछ रहे थे कि सर क्या साइज होगी। Upload a passport size photo, जो आप अपने फोटो को क्लिक करवाते हैं ना, अपने पासपोर्ट साइज जो फोटो होती है प्रोफेशनल वाली, तो वो उसमें JPG, JPG, PNG files allowed and the file size must be less than 500 KB। तो ये 500 केबी से छोटी होनी चाहिए, पहला तो ये बोला। और डायमेंशन 132 पिक्सल से गुणा 170 पिक्सल से लेकर 160 से 204 पिक्सल, तो वो पिक्सल वगैरह वाला काम आपका साइबर कैफे वाला आराम से कर देगा, ठीक है। अपलोड सिग्नेचर, यहाँ पर जेपीईजी है ना, PNG file allowed in the size, और यहाँ पर सिग्नेचर के लिए भी आपको डायमेंशन दी गई है, और ये इसका जो साइज है वो भी 500 केबी से कम होना चाहिए, 132 पिक्सल इंटू 57, 160 इंटू 68 पिक्सल। ये पिक्सल में आपका वो जो साइबर कैफे है वो अपने आप कर देगा। वन मोर पॉइंट यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है कि कभी भी फॉर्म को फोन से मत भरिए, हमेशा लैपटॉप या डेस्कटॉप से भरिए। कोशिश करिए कि साइबर कैफे वाला आपका फॉर्म को फिल करे, क्योंकि वो रेगुलर उसका आदी है। लेकिन हाँ, साइबर कैफे वाला जब भी फॉर्म भरे ना, तो आप उसके पास में बैठे रहिए, ताकि गलतियों की कोई गुंजाइश ना रह जाए। बहुत सीरियस मैटर होता है, आप लोग फॉर्म भर देते बाद में बोलते हैं कि ये हो गया वो हो गया, तो ऐसा ना हो। मेरी बात समझ रहे हैं आप लोग, कंफर्म करिए एक बार। और इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप आएगा। During the registration process only the basic detail की ही रिक्वायरमेंट होगी। And after making payment successfully download, आपको एक application form, जब पूरा फॉर्म फिल हो जाएगा तो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। And the declaration in given space and upload the signed copy of application to complete the application process. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर डिक्लेरेशन का भी ऑप्शन है, डिक्लेरेशन भी करना होगा आपको, एक स्पेस आएगा वहां पर साइन करके और copy of the application to complete application process filling failing which you are application will not be consider. तो यहाँ पर, यहाँ पर आपको अपलोड करना भी पड़ेगा उसके अंदर साइन करके, मतलब डिक्लेरेशन वाला पार्ट। तो पूरा एक प्रोसेस है, ठीक है। और ये है ना, यहाँ पर बोला गया है कि before produce proceeding with the registration candidate are directed to read carefully. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट से आप ध्यान से पढ़ लेंगे इसको, क्या क्या बोला गया है। फॉर्म को कभी भी बिना पढ़े नहीं भरना चाहिए, ये बात याद रखेंगे आप, है ना। तो अच्छे से पढ़ लेंगे शांतिपूर्ण तरीके से। सबसे पहला जो क्वेश्चन आ रहा है वो क्या है, are you a bonafide resident, क्या आप एक मूल निवासी हैं क्या हरियाणा के, यस और नो। तो आप जो भी लगाएं वो लगा देंगे उस आधार पे। फिर न्यू रजिस्ट्रेशन होगा, है ना, एक नया रजिस्ट्रेशन, तो सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाएंगे। तो पहले यस और नो कर दीजिए। सबसे पहले मान लीजिए कि आप हैं तो आपने यस कर दिया। डू यू हैव परिवार पहचान पत्र, तो हो सकता है या नहीं आप देख लेना, नहीं है तो नो कर देना यदि आप अदर स्टेट के हैं। और अब आपका यदि ऐसा कुछ है तो फिर गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा की जो फैमिली आईडी है उसको एंटर करना है। और यदि नो कर देंगे और फिर इसको भी नो कर देंगे तो यहाँ पर आप लोग जो है इस तरह से प्रोसीड अलग तरह से हो जाएगा सिस्टम। तो आप आराम से फॉर्म को फिल करना है ना, नेक्स्ट स्टेप पे जाना और यहाँ पर रजिस्टर्ड नाउ करना और यहाँ पर आप लोग जो है आ, नो नो कर दीजिए यदि वहां के नहीं है तो। तो do you have Aadhaar card, yes, तो आपका आधार कार्ड से ही रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग फॉर्म को फिल करेंगे, आगे सबमिट करने के बाद में फिर आपके पास क्या आएगी, एक डिटेल आएगी कि phone number, email ID, phone number, email ID वो होने चाहिए जो प्रॉपर है, ठीक है। इज इट क्लियर? चलो, तो यहाँ तक सारी बातें क्लियर है। तो इस तरह से फॉर्म को फिल कर देना यार आप लोग। एंड फाइनली मैं बता दूं कि आप इस पूरे एग्जाम की तैयारी प्रॉपरली हमारे साथ कर सकते हैं। और ऐसा बैच जिसमें ऑप्शनल भी है और साथ ही साथ में मेंस भी है, प्रीलिम्स भी है, सब कुछ है। तो adda247 पर जाएंगे, adda247 की वेबसाइट पर गए, adda247 की वेबसाइट पर जाने के बाद में जैसे ही आप लोग ऑल कोर्सेज पे जाते हैं, ऑल कोर्सेज में जाएंगे, यूपीएससी पर जाएंगे और यूपीएससी पे जाने के बाद में सीधा महापैक पे चले जाना। ये वो कोर्सेज हैं जिसमें आपको महापैक में pre mains, interview, Kurukshetra batch, prelims का, मेंस का फाउंडेशन बैच, दो साल तक के आगे की तैयारी, ये सब कुछ होगा। और इसमें ऑप्शनल भी है। यदि आप ऑप्शनल के साथ में जाना चाहते हैं तो लगभग दस हजार पांच सौ के करीब मिल जाएगा, अदरवाइज चार हजार चार सौ में कूपन कोड लगा देना और दो साल तक की वैलिडिटी वाला ये जो बैच है ये आप लोग लगा देंगे। तो कूपन कोड क्या हो जाएगा, वाई फाइव एट थ्री। जैसे आप वाई पांच सौ तिरासी कूपन कोड लगाएंगे so you will get this batch at price four thousand four hundred. तो आपको मेंटोरशिप गाइडेंस, क्योंकि आप देखते होंगे सारे के सारे प्रोग्राम जो है मैं डिजाइन कर रहा हूं haryana civil services के लिए, इस बार सिलेक्शन की जिद है, आप लोगों का सिलेक्शन बहुत अच्छा करवाएंगे, बहुत मेहनत कर रही है पूरी टीम, कंटेंट टीम, और ये महापैक जो है ऑप्शनल के साथ है, तो ये Y five eight three coupon code लगाने पे दस हजार पांच सौ का मिल जाएगा। सात हजार घंटे की क्लासेस है, टेस्ट सीरीज है, फैकल्टी मेंबर्स के डेमो वीडियोस आप लोग देख लेना। तेरह साल का जो एक्सपीरियंस है, आठ आठ दस दस साल का जो एक्सपीरियंस है वो लोग फैकल्टी आपको पढ़ाएंगे, यूपीएससी के फैकल्टी पढ़ाएंगे, ठीक है। तो, तो आई थिंक ऐसा ना करे, बिल ना पड़े ना पड़े। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ। कोई भी डाउट है, मैंने आपको मेरा टेलीग्राम आईडी दिया हुआ है, वहां पर मेरे से प्रश्न पूछ लेना if you have any doubt. मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है। God bless you all, thank you so much.